सो हे गाइस, स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप Oppo A57 mobile में smart call setting को कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप smart call setting को करने के बाद आप बहुत ही स्मार्ट तरीके से अपनी कॉल को कर सकते हो। तो एक एक सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप आपको देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि smart call setting को कैसे किया जाता है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको। देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम सेटिंग्स, तो आपको सिस्टम सेटिंग्स पर जाना है। उसके बाद आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है गेस्चर एंड मोशन का, तो आपको क्या करना है, गेस्चर एंड मोशन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि आपको कई ऑप्शन मिल रहे हैं नीचे की तरफ, तो ये ऑप्शन जो है आपके स्मार्ट कॉल के अंदर आते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो lift to ear to answer calls है, इसको अगर आप इनेबल करते हो तो क्या होगा कि अगर आपके पास मान लीजिए कोई कॉल आती है और वहाँ पर आप जो है बात कर रहे होंगे, यानी कि बात करने के लिए आप अपने मोबाइल को कान के पास ले जाएंगे, तो जो है आपका जो कॉल है ऑटोमेटिक पिकअप हो जाएगा, यानी कि आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, कान के पास ले जाने से ऑटोमेटिक आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है ऑटो स्विच टू रिसीवर। इसका मतलब ये है कि अगर आप हैंड्स फ्री पर बात कर रहे होंगे और जैसे ही आप अपने कान के पास ले जाएंगे फ़ोन को और वहाँ पर जो है उस कान के पास जो स्पीकर होता है यानी रिसीवर होता है उसमें से जो है आवाज़ आने लग जाएगी। उसके बाद यहाँ पर flip to mute incoming calls, इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई इनकमिंग कॉल्स आ रही है और अपने मोबाइल को अगर आप फ्लिप कर दोगे, उल्टा कर दोगे, तो जो है आपका मोबाइल साइलेंट हो जाएगा, यानी कि म्यूट हो जाएगा। तो ये जो तीन ऑप्शन है ये स्मार्ट कॉल के अंदर आते हैं। इस, इसके पहला वाला ऑप्शन जो रेज टू वेक है, इसका मतलब ये है कि अगर आप इसको इनेबल करते हो तो अगर आपका फ़ोन रखा होगा, जैसे अपने फ़ोन को उठाओगे तो आपके फ़ोन की स्क्रीन जो है ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी। तो ये दोस्तों फीचर्स जो है बहुत ही काम आते हैं और इन फीचर्स को यूज़ करने के बाद आप अपनी कॉल को स्मार्ट बना सकते हो। अगर दोस्तों ये फीचर्स अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।